भाई Canada में जॉब ढूंढने का तरीका देख लें भाई, कोई भी किसी किस्म की भी जॉब अगर आपने ढूंढनी है, आप डॉक्टर हैं, आईटी से रिलेटिव आपकी फील्ड है, आप कोई लेबर वर्कर हैं, ड्राइवर हैं, कारपेंटर हैं, वेल्डर हैं, कुछ भी हैं, हाउस कीपिंग का काम करना चाहते हैं, तो भाई ये इस तरह आप एग्जांपल में आप कुछ भी लिख दें, ठीक है। लोकेशन के अंदर आपने ऑल ऑल Canada करना है और ब्राउज़ कर देंगे आप इसको, तो फिर ये साइट खुल जाएगी। ऊपर ये देख लें, आपको मैं साइट बता दूं, ये साइट है जॉब जॉब बैंक, ठीक है। अब आपको मैं नीचे ले जाता हूँ, देखें यहाँ पे आपको नज़र आ जाएगी पॉपुलर जॉब सर्चिंग और इन डिमांड जॉब सर्चिंग, ये रही, ठीक है। हमने वेल्डर की जॉब खोलनी है, हम ऐसे ही एक मैं एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, जो जॉब सर्च करनी है आप वो करिएगा। मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि आपने जॉब कैसे ढूंढनी है, इस पर हर जॉब पर आप अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे कि अभी हम एक ये वेल्डर की एक जॉब खोलते हैं, ठीक है। ये देखें जी, ये हमने जॉब खोल दी, सब लिखा हुआ आ रहा है। ये देखें, मैं फिर बता रहा हूँ, आप ज़रा इसको समझ लेना। ये देखें, इस जॉब का मतलब ये है कि आप ये जॉब अप्लाई कर सकते हैं। ये निशान का मतलब ही ये होता है कि वर्ल्ड वाइड आप ये जॉब अप्लाई कर सकते हैं। इस पर लिखा हुआ है और बड़ा वाज़े तौर पे लिखा हुआ है, ठीक है। अब आपको जब अप्लाई करना है तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे हैं हाउ टू अप्लाई पे, तो इनकी ईमेल आ जाएगी, जो भी ईमेल होगी उस पर आप अपनी सीवी इनको सेंड कर देंगे, सिंपल है, ठीक है। अब आपको मैं बताता हूँ किस जॉब के लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते ना, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये थोड़ा सा हम बैक पे जाते हैं, सही है। फ़र्ज़ कर लें ये वेल्डर की, ये भी एक जॉब है वेल्डर की। हम इस जॉब के लिए दोबारा हमने दूसरी जॉब खोली है। अब आपको मैं बताता हूँ, हम ये जॉब अप्लाई नहीं करेंगे, हम ये जॉब अप्लाई नहीं करेंगे। देख लें भाई आप अच्छी तरह से। इस तरह आपने अपने हिसाब से अपने लिए जॉब ढूंढनी है, उसमें देखना है कि कहाँ पे जॉब अप्लाई कर सकते हैं। देखें इस पे साफ लिखा है कि ये कैनेडियन सिटीज़न या परमानेंट रेजिडेंस कार्ड जिसके पास है Canada का, वही अप्लाई करेगा। देख लें।